टोनपुर के jungle में tuntuni chidiya अपने पति कालू कौवा के साथ रहा करती थी। उसकी गाय धन्नू उसे बहुत सारा दूध दिया करती थी। उसका दूध बेचकर वे अपना घर चलाते थे। एक दिन अचानक उसकी गाय बीमार पड़ जाती है और वे दूध देना भी बंद कर देती है। तब कालू कौवा tuntuni से कहता है,
tuntuni, अब मुझे नहीं लगता कि ये मरियल गाय अब फिर से दूध देगी, क्यों ना हम इसे बेच दें।
अजी आप कैसी बातें कर रहे हैं? कितने दिनों से इसके दूध से ही हमारा घर चलता आ रहा है और अब ये बीमार है तो इसे हम कैसे खदेड़ दें?
tuntuni, और कितना पैसा फूकोगी इस बीमार गाय पे? पहले ही हम लाला से इसके इलाज के लिए बहुत सारा रकम ले चुके हैं।
आप परेशान ना हो, मैं इसका कोई ना कोई बंदोबस्त कर दूंगी, लेकिन ये गाय हमारे घर का हिस्सा है, मैं इसे नहीं बेचूंगी।
लेकिन tuntuni, हमें घर चलाने के लिए कुछ ना कुछ करना होगा ना।
देखो जी, आम का सीजन आ रहा है, हम आम बेचेंगे और अपनी गाय धन्नू का अच्छे से इलाज करवाएंगे।
tuntuni, आम भी खरीदने के लिए पैसे चाहिए, और पैसे कहाँ से लाओगी?
देखो जी, लाला से हम इतना सारा कर्ज ले चुके हैं, थोड़ा और सही, अगर हमारी आम की बिक्री अच्छी होने लगेगी तो हम उसे सूद समेत वापस कर देंगे।